अश्रुनी उपाधियाई जी जरा इसको समझा दीजे क्योंकि बहुत सारी इसमें टेक्निकल चीजे जो समझ नहीं आती जो जहां कोई दिक्कत हो सकती कि केंदुरी कानून तो बहुत हैं उनके रहते राज्यों का यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना कितना प्रभावी होगा स समान नागरी संगीता पे 23 नॉम्बर 1948 को बहुत लंबी चर्चा हो चुकी है और समविधान सभा में 300 विद्वान लोग थे रफी अमद किद्वई थे मौलाना कलाम थे नेरू साब थे बाबा साब अमिडकर थे स्याबशाद मुखर जी थे 300 विद्वान ने मिलके तें किया कि भारत समविधान से चलेगा समविधान का मतलब होता है समान विधान समान विधान का मतलब समान दंड विधान समान टैक्स विधान समान नागरिक विधान हमारे देस में One Nation One Tax हो गया One Nation One Penal Code हो गया One Nation One Labor Code हो गया Unfortunately इस पे पिछले 75 साल में गंभीर तक साथ काम नहीं हुआ अब कम से कम काम हो रहा इसके इसले में स्वागत करता हूँ नहीं कमिटी बना देना सर आपको लग रहा है स्काम की नुशाम में मांगे बढ़ रहे है स्वावा इससी बात है अगर कोई घर बनाना तो पहले आपको नियू की पहली इट रखना पड़ेगा अच्छा मुझे परफिता जी दो एक मिनट के अंदर बताता हूँ कामन सिविल कोड आने से बाल विवाह बंद होगा सबको स्वागत करना चाहिए कामन सिविल कोड आने से बह विवाथ चार शादी वाला सिस्टम खतम होगा सबको स्वागत करना चाहिए Common Civil Code होने से Age of marriage लड़के लड़की शादी को बराबर हो जाएगा इसमें क्या दिक्त है Common Civil Code आने से Ground serve, divorce, procedure of divorce सबका तलाक लेने का तरीका एक हो जाएगा इसमें क्या दिक्त है सबको स्वागत करना चाहिए Common Civil Code आने से Property का राइट, विरासत का अधिकार, वसीयत का अधिकार देश की सभी बेहन बेटियों को एक समन मिल जाएगा तो स्वागत करना चाहिए अभी आज की रेट में क्या हो रहा है हमारे देश में माली जे मेरी चार बेटिया है चार बेटी अगर एक हिंदू से शादी करे एक मुस्लिम से करे, एक पार्सी से करे, इसाई से करे जब तक वो मेरे घर में है चारों के Civil Rights, Human Rights बराबर है चारों के सारे राइट बराबर है लेकिन अगर वो जैसे शादी कर लिया एक हिंदू, एक मुस्लिम, एक पार्सी है किसाई से चारों के Civil Rights बदल जाते हैं चारों के Property Rights बदल जाते हैं चारों के Human Rights बदल जाते हैं ये नहीं होना चाहिए इसलिए मैं कह रहा हूँ, ये स्वागतियों कदम है जो एक कमिटी बनाई गई है, आगे चलना चाहिए वैसे मैंने आलड़ी इस सारे विश्यों पे Supreme Court मेरी PIL भी चल रही है अगर राज ये ऐसा कुछ बना भी देता है तो क्या उसकी वैदिता को High Court Supreme Court में चुनौती भी तो दी जा सकती है चुनौती तो देखिए, चुनौती PIL फाइल के तो आदमी किसी विशेपी कर सकता है C.A. के खिलाफ 500 PIL फाइल हो गई है, लोग PIL फाइल कर देते हैं लेकिन मेरा ये कहना है कि इसको Supreme Court इसलिए इंटरटेन नहीं करेगा कि 9 जज्जमेंट है Supreme Court के 9 जज्जमेंट 9 जज्जमेंट में Supreme Court कह चुका है कि बहिए कामन सिविल कोट ले आओ ये परसनल ला से बहुत समस्या हो रही है, परसनल ला से मुकदमों को निप्टाना बड़ा मुश्किल हो जाता है दिक्कत यह होती है कि अगर महिला हिंदू है और पूरुस मुस्लिम या पूरुस में इसका वाइस वरसा है अब वो दोनों अगर आ गए कोट में तो बड़ी दिक्कत हो जाती है उनों मुकदमों को डिसाइड करना बड़ा मुस्किल हो जाता है इसलिए मैं कहरा हूँ कि इस देश में चुकि सारी चीजे कामन है और समता समानता की बात तो सब लोग करते हैं लेकिन अशुनी चीजे तो डिपेंड करेगा राज्यों पे ना कौन से राज्यस को बनाना चाह रहा है नहीं बनाना चाह रहा है माली जे कल को ये कमेटी के बात हुई माली जे इस पर बीजेपी आगे भी बढ़ जाए कॉंग्रेस नहीं आगे बढ़ रही अपने राज्यों में तो कैसे समानता आएगी ज़र नहीं अल्टीमेटी देखिए ये राज्यों से सुरू होके पहुँचेगा तो ये संसत तक केंद्र तक पहुँचेगा अल्टीमेटी जब हम इस देश में चाहते हैं कि देश को सबको बराबर अधिकार मिले तो स्वाभाविक सी बात है इसको केंद्र तो लाना पड़ेगा और एक बात मैं ज़रूर अरपिता जी कहना चाहूंगा कामन सिविल कोर्ट से हिंदू जैन बहुत सिख को कोई फायदा नहीं है क्योंकि जो हिंदू मैरिस एक्ट है 1955 का वो लगबग महिला पूरूस को बराबर मनता है कोई भेदभाव नहीं करता तो कामन सिविल कोर्ट का जो सबसे बड़ा जो बेनिफिट मिलेगा हमारी मुस्लिम बेटियों को मिलेगा जिनकी शादी कुमर कम है जिनको गुजारा भटता मिलता ही नहीं है जिनका तलाक आज भी कूरियर के जरिए पोस्ट के जरिए चिठ्ठी के जरिए वाटसप के जर आप लोग मुसलिम नेता बनते हैं मुस स्लिम्हों के हित कि बात करते हैं तो पुर्ष्चों के ही इस की बाते महिलाओं के हित मैं खड़ी नहीं होना चाहryw से क्योंकि ट्राइबस में बवपती बीवा है दुरोपदी सिस्टम इपनाल भिया जाता है शाधी कर एक एक अवरत पहाड़ों में नाथीस्ट में और हर्याना में पांच-पांच मर्दों से शाधी करती है कि यूनिफॉर्म सिवल कोड्स से आपकी कौन सी ऐसी धार्मिक मानिता है जिस पर फरक पड़ेगा सर अगर पाहली बाद तो अपना संटेंस वापस लीजिए मैं सिर्म मुस्लिमों को नहीं रिप्रेजन कर रहा हूं मैं पूरे देश को रिप्रेजन कर रहा हूं पूरे देश की तरफ से ये मैं पूछ रहे हूं आप से कि कौन सी ऐसी धार कौन सी पार्सी हिंदू मुस्लिम कौन सी ऐसी धार में एक मानिता है जिस पे फरक पड़ जाएगा युनिवर्म से पोड़ लाने से आप बताइए न मुझे पूरे देश में पाबंदी लगाएगी क्योंकि गोवा में तो इन्हीं की सरकार है कौन सिविल युनिफॉर्म सिविल कोड लाने से खाने पेने की कहां से बात आ गई सर इसमें तो भई विवात अलाग बच्चा बोद लेना संपत्ती का बटवारा इन पर इन पर बनेगा ना सर इसमें आप क्या खाईए आप क्या पहनी आप किस तरीके से आराधना कीजे कि तरीके से आप पूजा कीजे इस पर तो कुछ नहीं बन रहा शादी विवास अब कुछ डिस्कस होता है ना उसमें अब जैसे नायर सांज अच्छिव भारत के तो अपने सभी भांजी से खोड़ा सर एक से कि बड़े आराम सर समझना जारे है एक से इसमें खाना पीना कहां कौन क्या खा रहा है कि a common civil court से यह तैय होगा कि आप दाल चावल खाईये यह तays नहीं होना चाहिए तो क्या गोवा में गौकशी करने वाला अब्दुल जी सुनिये तो ये कोई सवाल ही निये मैं आपसे क्या पूछ रहे हूं आप मतलब तैकर क्या आए है क्या कि मैं कुछ भी पूछूंगी जो आपका मन है वो आज जवाब देंगे अगर ऐसा है तो सुन्हें आगे वरू कामन सिविल कोड पूरे भारत पे एक साथ लगेगा कि यहार इस्टेट में अलग लगेगा राजी राजी के एसाब से अभी तो राज जिताय कर रहे है ना